Hi everyone, once again I welcome all of you my YouTube channel Independent Learn Education, जिसमें हम लेक्चरर एजुकेशन, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस और जितने भी टीचिंग जॉब्स हैं उसके पैडागोजी पोर्शन को प्रिपेयर कर रहे हैं, जिसमें हमने एजुकेशनल साइकोलॉजी का चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है। आज हम memory के टॉपिक को डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ कि memory है क्या, इसकी टाइप्स क्या हैं, ठीक है, इन सबको अच्छे तरीके से हम डिस्कस करेंगे। So what is memory? Ability to store and later recall previously learned facts. ठीक है, memory क्या है? वो तमाम चीज़ें जो आप सीखते हैं, समझते हैं और आपके माइंड के अंदर स्टोर हो जाती हैं, वो क्या कहलाती है? memory कहलाती है। ठीक है, आप चीज़ें याद रखते हैं। ठीक है, अगर memory loss हो जाए तो ये एक बहुत बड़ा डिफेक्ट है लाइफ के अंदर। ठीक है, बहुत बड़ी अबनॉर्मेलिटी है जिसके साथ इंसान का चलना जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने सबक याद किया, आपकी memory loss की आपको डिज़ीज़ है तो आप वो बहुत जल्द भूल जाएंगे, उसे ज़्यादा देर तक रिकॉल नहीं कर सकेंगे। ठीक है, तो ये कुछ memory के फैक्ट्स हैं जिनको आपको समझना पड़ेगा कि memory क्यों इम्पोर्टेंट है, बच्चे की के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। इसी वजह से हम जब छोटे बच्चे होते हैं उनको बार बार चीज़ें बताते रहते हैं ताकि उनके जो माइंड के अंदर memory के जो memory कार्ड है अल्लाह पाक ने कुदरती तौर पे दिमाग के अंदर दिया हुआ है, उसके अंदर बातें क्या हो जाएं, स्टोर हो जाएं और दोबारा वो चीज़ें देखने से वो इनको दोबारा रिकॉल कर सकें। उसके बाद स्टेजेस हैं memory की कि memory किस तरह हमारे माइंड के अंदर स्टोर होती है। First of all, first stage is encoding. So what is encoding? Getting information into the brain. ठीक है, इनकोडिंग क्या है? इंफॉर्मेशन को अपने ब्रेन के अंदर लेना है। फॉर एग्जांपल हम एक पोस्टर को लेते हैं कि आप एक पोस्टर रीड कर रहे हैं तो आप इंफॉर्मेशन को क्या कह रहे हैं, अपने माइंड के अंदर ले रहे हैं। ठीक है, अभी आपने एक दफ़ा पढ़ा, दूसरी दफ़ा पढ़ा, थर्ड टाइम पढ़ा, उसे इनकोड करने की कोशिश कर रहे हैं, माइंड के अंदर लेके जाने की उसे कोशिश कर रहे हैं। जब आप उसे अच्छे से पढ़ लेते हैं तो फिर क्या होता है, सेकंड स्टेज आ जाती है, वो क्या है, storage. Retaining the encoded information in brain over time. अब क्या करते हैं आप, वो इन्फॉर्मेशन जो आपने चार से पाँच दफ़ा पढ़ी थी, अब वो आपके ब्रेन के अंदर, आपके माइंड के अंदर क्या हो जाती है, स्टोर हो जाती है। ठीक है, अब आपके वो माइंड की जो जितनी भी आपकी यादें हैं उनका एक पार्ट बन जाती है। अब क्या होता है, जब उसकी ज़रूरत पड़ती है, कोई आपसे पूछता है कि मैंने आपको ये काम कहा था, या ये बताएं कि उधर एक पोस्टर बोर्ड लगा हुआ है उसके ऊपर क्या लिखा हुआ था, तो अब आप अपने माइंड में You can take just a second to think and then you reply the right answer के what is written on the board. So the last stage is called retrieval or decoding, getting information out of memory storage या फ्रॉम ब्रेन, ठीक है, memory स्टोरेज या ब्रेन के अंदर से चीज़ों को जो बाहर निकालना या वापस करना या किसी को सुनाना, वो क्या कहलाता है, रिट्रीवल या डिकोडिंग कहलाता है। तो ये हमारे पास जो हैं थ्री स्टेजेस हैं, ठीक है, memory को स्टोर करने की। कौन-कौन सी, मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर देता हूँ। फर्स्ट क्या है, इनकोडिंग, दूसरी क्या है हमारे पास स्टोरेज, और थर्ड क्या है, रिट्रीवल और डिकोडिंग। उसके बाद हम types of memory को डिस्कस कर लेते हैं कि memory की कितनी टाइप्स हैं। Types of memory, there are basically three types of memory, ठीक है। अगर ये बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज में क्वेश्चन आ सकता है कि memory की कितनी टाइप्स हैं, तो थ्री बेसिक टाइप्स हैं। अब उनको one by one we can discuss here and understand what stage और what type give us the that our required information. So first of all, first type of memory is called sensory memory. So what is sensory memory? It holds information for very brief time, less than a second. ठीक है, अब ये आपकी सेंसरी memory है, ठीक है, आप इंफॉर्मेशन को लेस देन अ सेकेंड अपने माइंड के अंदर रखते हैं। फॉर एग्जांपल, आप कहीं से सफ़र कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, चल के जा रहे हैं, या आप मोटरसाइकिल पर हैं, कार पर हैं और आप वहाँ से गुजर रहे हैं, तो जस्ट आई साइड आपकी आंख ने एक नज़र कुछ देखा और उस चीज़ को आपने पढ़ लिया, ठीक है। फिर अब आप बार बार, अब वन सेकंड के लिए तो वो आपके माइंड में आ गई, ठीक है चीज़। अब आप जब याद कर रहे हैं, आपको वो वर्ड तो याद है लेकिन ये नहीं पता कि वो आपने कहाँ से पढ़ा था, ठीक है। वो जस्ट वन सेकंड के लिए आपके माइंड में रहा, या आपको ऐसा लगा कि मैंने ये वर्ड पढ़ा है तो क्या था वो वर्ड, तो ये क्या थी, सेंसरी memory. आपने अपने सेंसेस से, आई साइड से उसे फ़ौरन देखा, फ़ौरन आपके माइंड में आया, लेकिन नेक्स्ट लम्हे ही आप उसको भूल गए कि क्या बात हुई थी या क्या चीज़ मैंने देखा था, क्या पढ़ा था। तो ये क्या कहलाती है, सेंसरी memory कहलाती है। So the next type of memory is called short memory or working memory. It holds information for short time, less than a minute, 20 or 30 seconds. This type of memory carry, uh, mind storage information only for 20 or 30 seconds. ठीक है, आपको कोई इन्फॉर्मेशन दी दी जाती है, जैसे आप छोटे बच्चों को कोई चीज़ लाने को, गिलास ऑफ वाटर लाने को कहते हैं, अभी वो कमरे से निकलता है और कूलर के करीब अभी पहुंचा नहीं होता या फ्रिज के करीब, वो भूल जाता है कि क्या लेकर आना था, ठीक है। यानी कि विद इन ट्वेंटी और थर्टी सेकेंड वो इस चीज़ को क्या कर देता है, भूल जाता है, ठीक है। या उसको फौरी तौर पर याद रखता है तो जाके ले आता है, अगर इससे ज़्यादा टाइम होगा तो वो इस चीज़ को क्या करेगा, भूल जाएगा। तो ये क्या कहलाती है, शॉर्ट टर्म या वर्किंग memory, जिसका जो स्पैन है वो वन मिनट से लेस है या round about twenty to thirty seconds है।
उसके बाद हमारे पास जो थर्ड टाइप है, it is called long term memory. So what is a long term memory? We can state, we can define as it holds information for long time, for hours or days or lifetime. So there are three points are very important कि information for a long time, ठीक है, लॉन्ग टाइम में क्या आ रहे हैं, आवर्स, घंटों तक आपको याद रहती है, डेज दिनों तक याद रहती है, या लाइफ टाइम, ठीक है, या लाइफ टाइम आपको याद रहती है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपकी हमेशा माइंड का हिस्सा रहती हैं। आपको भी आपने, आप अगर अपने माइंड में अभी भी सोचें तो बहुत सारी ऐसे आपके जो लम्हात हैं या जो memory है जो आज भी आपको याद है, ठीक है। जैसे आपके जो रिज़ल्ट डेज़ होते हैं, आपके जो सेलिब्रेशंस डेज़ होते हैं, या आप किसी की मेगा इवेंट, कहीं मैरिज सेरेमनी में गए हुए हैं, या कहीं आपको बुलाया गया एज ए गेस्ट, तो वो सारी memory आपके माइंड में दिनों तक और हो सकता है पूरी लाइफ टाइम के लिए स्टोर रहती है। या कहीं आपकी फेयरवेल पार्टी हुई थी या कहीं आपकी welcome party हुई थी, तो ये इस तरह की इंफॉर्मेशन है जिसे हम लॉन्ग टर्म memory में हमारी स्टोर हो जाती है। उसके बाद so this our long term memory is also divided into further three types which is called episodic memory. So what is episodic memory? Episodic memory नाम से ही जाहिर है, memory of specific events of the past, ठीक है, जो आपके पास्ट के इवेंट्स होते हैं, ठीक है, उसकी memory क्या कहलाती है, एपिसोडिक memory कहलाती है। कि वो एपिसोड्स, जैसे आप एक ड्रामा सीरियल देखते हैं ना कि वन बाय वन आपको सीरियल वाइज चीज़ें याद होती हैं, तो एपिसोडिक memory में भी आपके साथ गुजरा हुए पास्ट के जितने भी इवेंट्स हैं वो वन बाय वन करके आपको याद रहते हैं। उसके बाद है semantic memory. So this is general knowledge of the word stored as facts, ठीक है। ये जो सेमेंटिक memory है, आपको लफ्ज़ों के जो मीनिंग्स हैं या वर्ड के बारे में जितने भी वर्ड्स हैं उनकी इंफॉर्मेशन आपके माइंड में स्टोर रहती है। ये क्या कहलाती है, सेमेंटिक memory कहलाती है। So the last one is procedural memory. हाँ, प्रोसीजरल memory बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी काम के करने का प्रोसीजर आपके माइंड में रहता है। फॉर एग्जांपल, जब आपने मोटरसाइकिल चलाना सीखी थी तो आपको बहुत ज़्यादा गाइड किया गया होगा कि पहले किक लगानी है, पहले तो स्विच ऑन करना है, किक लगानी है, फिर क्लच दबाना है, गियर लगाना है, और उसके बाद फिर आपने क्लच को छोड़ना है, ठीक है। और रेस को भी थोड़ा थोड़ा बढ़ाना है और क्लच को आहिस्ता आहिस्ता उसे आपने छोड़ देना है। तो ये क्या है, एक प्रोसीजर था मोटरसाइकिल चलाने का, ठीक है, जो आपने अपने माइंड के अंदर क्या रखा, स्टोर रखा। तो ये memory की जो हमारी लॉन्ग टर्म memory की उसकी एक टाइप है प्रोसीजरल memory, कि किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ के प्रोसीजर को याद करना। How to drive a bike, how to drive a cycle, how to drive a car, ये तमाम क्या आ गई, प्रोसीजरल memory आ गई, ठीक है। उसके बाद जो हमारा टॉपिक है वो है वेज टू इनकोड memory. अब हम memory इंसान के माइंड के अंदर या बच्चों के माइंड के अंदर एज ए स्टूडेंट माइंड के अंदर कैसे ज़्यादा बेहतर तरीके से इनकोड होती है वो हम डिस्कस करते हैं। Information can be coded in following ways, ठीक है, ये कुछ तरीके हैं जिससे इंफॉर्मेशन बहुत जल्द इंसान के माइंड के अंदर कोड हो जाती है। सबसे पहले विजुअल पिक्चर्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यही वजह है आपने देखोगे जितने भी हमारी टेक्स्ट बुक्स हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा कलरफुल पिक्चर्स डाली जाती हैं ताकि बच्चे उस इंफॉर्मेशन को जल्द ही अपने माइंड में क्या कर लें, स्टोर कर लें। तो विजुअल यानी कि पिक्चर्स को देखकर आपने किसी भी इंफॉर्मेशन को अपने माइंड में करना है तो ये एक इंपॉर्टेंट टूल है विजुअल। उसके बाद है साउंड। साउंड सुन के भी आप चीज़ों को याद रखते हैं, ये क्या कहलाता है, अकॉस्टिक्स भी कहते हैं हम इसको। सिमेंटिक, ठीक है, मीनिंग, वर्ड्स के मीनिंग, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ जो मदर लैंग्वेज है वो मोस्टली उर्दू है, ठीक है, और हम इंग्लिश के वर्ड्स जो हैं उनके मीनिंग्स याद कर लेते हैं, तो ये क्या है, हमारी सिमेंटिक memory है, ठीक है। तो ये थ्री वेज थे इनकोड टू memory. सो आपको ये अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा आज का हमारा कंप्लीट टॉपिक जो memory का। कुछ इसके काजेज़ हैं डिके ऑफ इंफॉर्मेशन के कैसे डिके हो जाता है आपकी जो memory का, इसमें क्या है loss of information due to lack of lack of its use for long time, ठीक है। आपकी memory loss हो सकती है उस चीज़ के बारे में जिस चीज़ को आपने बार बार नहीं किया या उसे बार बार नहीं सोचा, रिपीट नहीं किया, तो उसकी memory क्या हो जाएगी, लॉस हो जाएगी। यह एक और डिसऑर्डर है हमारे पास memory loss का, जिसे एमनेशिया कहते हैं, inability to remember past event due to trauma. किसी ट्रॉमा की वजह से कोई ब्रेन हेमरेज हो गया या ब्रेन डैमेज हो गया, उसे एमनीशिया कहते हैं, जिसकी वजह से हमें पास्ट इवेंट्स रिमेंबर नहीं रहते। तो आज का हमारा टॉपिक यहीं एंड होता है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो लाजमी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। My best wishes with all of you, thanks. मैं अपने मोटो के साथ एंड करूंगा, learn and lead the world independently. Subscribe my channel, like, share and press the bell icon.